नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और इस वीडियो में हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में, तुला लग्न के बारे में। नवंबर के महीने में क्या बदलाव हमारे ग्रहों नक्षत्रों में हो रहा है, क्या परिवर्तन हमारे जीवन के किस क्षेत्र में आएंगे और क्या सावधानी हमको बरतनी चाहिए और किस चीज़ की तरफ हम क्या कर सकते हैं, फ़ायदा उठा सकते हैं, किस चीज़ को इग्नोर कर सकते हैं, क्या ध्यान रखा जाए, इसी के बारे में हम बातें करेंगे। इस तरह से दिखती है आपकी कुंडली। देखिए, गोचर की कुंडली इस तरह से दिख रही है। गोचर का मतलब फिलहाल जो ग्रह नक्षत्र हैं वो इस तरह से हैं। जैसे कि ये पहला भाव है, अगर आपका तुला लग्न है तो आपके पहले भाव में ऐसे सात नंबर लिखा होगा, मतलब कि पहले भाव में सात नंबर की राशि है और सात नंबर की राशि तुला है। हमारी बारह राशियां हैं। पहली जो राशि है वो मेष है, उसको एक नंबर से दिखाते हैं। दूसरी राशि राशि जो है वृषभ है, तीसरी मिथुन है, चौथी कर्क है तो चार नंबर से दिखाएंगे। पांचवी सिंह है, उसे पांच नंबर से, छठी कन्या है उसको छह नंबर से दिखाते हैं, सातवीं तुला है उसको सात नंबर से दिखाते हैं। और यहाँ सात नंबर पहले भाव में लिखा है तो इसलिए ये लग्न क्या हो गया, तुला लग्न हो गया। अगर चंद्रमा वहां पर सात नंबर लिखा है तो उसका मतलब तुला राशि हो गई। तो ये पहला भाव है, ये दूसरा भाव है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है। देखिए चौथे भाव में दस नंबर लिखा है, मतलब चौथे भाव में दसवीं राशि है। दसवीं राशि कौन सी है, मकर होती है। और जैसे दूसरे भाव में आठवीं राशि है तो आठवीं राशि कौन सी होती है, वृश्चिक होती है, मतलब दूसरे भाव में वृश्चिक राशि है। तीसरे भाव में नौवीं राशि है जो कि धनु होती है। चौथे भाव में दसवीं राशि मकर है। पांचवें भाव में ग्यारहवीं राशि कुंभ है और छठे भाव में बारहवीं राशि मीन है। इस तरह से हम देखते हैं। तो चलिए देखते हैं आपकी कुंडली को। सबसे पहले ध्यान यहाँ पर लग्न पर ही जाता है। दो दो ग्रह बैठे हुए हैं, सूर्य और बुध। बुध आदित्य योग अगर केंद्र त्रिकोण में बनता है तो ज़्यादा फल देता है। पर यहाँ पर एक बात है कि सूर्य नीच के हैं, सूर्य नीच के हैं और इस भाव का जो स्वामी है वो बारहवें भाव में जा रहा है। डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि बारहवें भाव का स्वामी भी यहाँ आ रहा है, तो नीच भंग तो हो रहा है। जो शुक्र का जो नीच भंग हो रहा है, देखिए शुक्र का नीच भंग हो रहा है और एक तरह से सूर्य का भी नीच भंग हो रहा है क्योंकि यहाँ पर परिवर्तन है, तो कुछ खास डरने वाली बात नहीं है। पर ये जो परिवर्तन है वो प्रथम भाव और बारहवें भाव में है, तो ये परिवर्तन कहा गया है खर्चा लाता है, यात्रा कराता है, एक्सपेंडिचर बढ़ाता है, बाहर ले जाता है, विदेश ले जाता है। ऐसे लोग अगर जन्म कुंडली में हो तो अक्सर बाहर सेटल होते हैं, जन्मभूमि में उन्हें दिक्कत होती है, पर बाहर उनका सितारा काफ़ी चमकता है।
लग्न का स्वामी शुक्र बारहवें भाव में जाना व्यक्ति को आनंद की तरफ ले जा सकता है, प्रमोद की तरफ ले जा सकता है, कामनाओं की तरफ ले जा सकता है, सुख भोग की तरफ ले जा सकता है। और सिंपल सिटी, मतलब सिंपल सिटी का मतलब मेरा यहाँ था कि सिंपली सब कुछ मिल जाए, बहुत ज़्यादा प्रयास ना करना पड़े अगर जन्मपत्री में है तो। और अगर गोचर में है तब भी है, थोड़ा मेहनत से आपको दूर करने की कोशिश करेगा। तो इस बात का ख्याल रखिएगा, मेहनत अवश्य करनी है। कर्म प्रधान विश्व रच राखा, होइए वही जो राम रच राखा। संसार कर्म प्रधान है, अगर भाग्य में हो और कर्म ना करो तब भी हो सकता है कि भाग्य में हो तब भी ना मिले। कर्म तो उनको भी करना पड़ता है जिनके भाग्य में है। बैंक में पैसे हैं, अकाउंट में है, पर जाके लेना तो पड़ेगा ही, तो कर्म तो जरूर करना है। तो यहाँ से ये एक तो ये चीज़ निकल कर आती है। लग्न का स्वामी अगर अपने से बारे में जा रहा है तो थोड़ा हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए। हालांकि वो उसका परिवर्तन है तो इतना डरने वाली बात नहीं है, पर स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें और कोई भी चीज़ है तो उसे पूरा करें, आलस्य ना करें। सुख भोग में बहुत ज़्यादा मन ना, सुख भोग में बहुत ज़्यादा मतलब एक लिमिट से ज़्यादा उसका ध्यान रखें। यहाँ पर ये कह सकते हैं। बारहवें भाव का स्वामी जो अपने उसमें आ रहा है तो बाहर से कोई आ सकता है घूमने, विदेशियों से कुछ ताल्लुक हो सकता है, विदेशी व्यक्ति के साथ आ, कोई रिश्ते की शुरुआत हो सकती है, मतलब प्रेमी प्रेमिका, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, ये सब शादी का रिश्ता आना, क्योंकि यहाँ पर जो बारहवें भाव का स्वामी बुध लग्न में आकर सप्तम भाव को देख रहा है। सप्तम भाव को देख रहा है तो सप्तम भाव किसका होता है? कॉन्ट्रैक्ट्स का, बिजनेस का, रिलेशनशिप का, शादी का, विवाह का। तो बिजनेस में ये आता है कि आपका कोई कॉन्ट्रैक्ट बाहर से अगर विदेश से हो सकता है तो उसमें आपको लाभ होगा। और शादी वगैरह की बातचीत किसी की बाहर बहुत से लोग होता है आजकल तो काफ़ी है ये है, तो उस चीज़ का भी रिलेशन बनता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो विदेश, ऐसा नहीं कि वास्तव में विदेश हो, जैसे इंटरकास्ट मैरिज हो गई, अपने से दूसरे कल्चर के व्यक्ति से कोई रिलेशनशिप या दोस्ती या प्रेम, इस तरह की संभावना यहाँ पर बनती है। बुध यहाँ पर नवम भाव के स्वामी भी हैं, तो भाग्य का स्वामी भी लग्न में आ रहा है, तो भाग्यवश काफी चीजें होंगी, यात्राएं हो सकती है और पिता के थ्रू, गुरुओं के थ्रू उनका आशीर्वाद आपके साथ रहेगा। बुध जब लग्न में होते हैं तो उनको दिग्बल प्राप्त होता है, बुद्धि बड़ी तेज काम करती है, व्यक्ति चीजों को बड़ी अच्छी तरह से समझ पाता है। और मैथमेटिक्स हुआ, ज्योतिष हुआ, ऐसी या मैनेजमेंट हुआ, सेल्स हुआ, मार्केटिंग हुआ, अगर ऐसे फील्ड में व्यक्ति है तो बहुत अच्छा समय रहेगा, क्योंकि बुध दो तारीख से मार्गी हो रहे हैं और उसके बाद लगभग अट्ठाईस तारीख तक यहीं रहने वाले हैं। तो भाग्येश का लगभग पूरे महीने यहाँ रहना, भाग्य का आपको साथ मिलेगा, भाग्य का आपको साथ मिलेगा। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है, थोड़ा खर्चा आ सकता है, क्योंकि ये जो सूर्य है वो एकादश भाव का स्वामी लग्न में आकर नीच का हो रहा है। हालांकि उसका कह सकते हैं कि जिसकी वो राशि में है वो उसके साथ ही है परिवर्तन के थ्रू, तो उसका नीच भंग हो रहा है, पर फिर भी लाभ या बड़े लाभ में थोड़ी कमी आ सकती है। आ, मतलब कि कोई इच्छा हो सकता है आप चाह रहे हो वो पूरी फिलहाल ना हो पाए, थोड़ा बाद हो, मतलब सोलह तारीख के बाद हो, क्योंकि सोलह तारीख के बाद सूर्य द्वितीय भाव में आ जाएंगे, धन भाव में आ जाएंगे। भाग्य का स्वामी यहाँ पर रहेगा आपके सत्ताईस तारीख तक, अट्ठाईस तारीख को धन भाव में आ जाएगा। एकादश का स्वामी सोलह तारीख के बाद धन भाव में आ जाएगा। तो एक तरह से कहें कि महीने के अंत में इस तरह से सिचुएशन बनेगी कि धन का एकादश का स्वामी भी यहाँ पर आएगा आपका और भाग्य का स्वामी भी यहाँ पर आएगा। लाभ का स्वामी और भाग्य का स्वामी मिलकर धन भाव में बैठेंगे तो किसी धन आगमन की सिचुएशन बनती है, कहीं से पैसा आ सकता है, कहीं से धन के योग बन सकते हैं किसी तरीके से, क्योंकि भाग्य से धन आएगा, भाग्य से धन आएगा, सोर्स से धन आएगा, इन्वेस्टमेंट के थ्रू धन आएगा, फ्रेंड सर्किल के थ्रू धन आ सकता है, जानकारी के थ्रू धन आ सकता है, बड़े भाई के थ्रू धन आ सकता है। ये सब बातें कब होंगी? थोड़ी सी शुरुआत तो शुरू हो जाएगी सोलह तारीख के बाद ही, और बहुत ज़्यादातर होंगी अट्ठाईस तारीख के बाद, मतलब दिसंबर के महीने में ही मान लीजिए, नवंबर के एंड में, क्योंकि तभी ये दोनों ग्रह यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर पहले से केतु हैं, तो केतु के साथ अगर सूर्य और बुध आएंगे तो पिता के साथ थोड़ा मतभेद हो सकता है, आपसे जो बड़े लोग हैं उनको उनसे थोड़ा मतभेद हो सकता है। और फिलहाल में भी अगर बात करें तो सूर्य नीच के हैं और सूर्य पर मंगल की दृष्टि है। देखिए मंगल की मंगल की अगर यहाँ मंगल से हम गिनते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठवीं दृष्टि सूर्य पर आ रही है और सूर्य नीच के हैं। सूर्य आपकी कुंडली में बड़े भाई को दिखाते हैं, पिता को दिखाते हैं, बॉस को दिखाते हैं। तो इन इन सब की सेहत में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है और इनके स्वास्थ्य में भी थोड़ा ध्यान रखना होगा आपको, अपने भाई, बड़े भाई का, अपने पिताजी का, अपने बॉसेस का, उनका ध्यान रखेंगे और उनसे रिलेशन में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग ना आए, इस बात को ध्यान रखना होगा, क्योंकि सूर्य एक तो नीच के हैं सोलह तारीख तक और उस पर उन पर मंगल की दृष्टि है। हालांकि मंगल सूर्य के दोस्त हैं, पर यहाँ देखने वाली ये बात है कि दोस्त तो जरूर हैं, पर क्योंकि नीच के हैं और क्रूर कह सकते हैं हम इसको कि मंगल आ, एक तरह से क्रूर ग्रह ही हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। हालांकि मंगल से सूर्य पराक्रम भी बढ़ाते हैं, गुस्सा भी बढ़ाते हैं, कभी-कभी आपके अंदर गुस्सा भी बढ़ाएंगे। और आपका जो पार्टनर है, क्योंकि सूर्य लग्न में आ रहे हैं, आपका पार्टनर थोड़ा सा बॉसी हो सकता है इस टाइम, थोड़ा सा डोमिनेंट हो सकता है, थोड़ा सा कह सकता है कि भाई मेरे अकॉर्डिंग चलिए तो चल लीजिएगा, कोई बात नहीं, क्योंकि रिश्ते ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। फिर रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़े चटकाए, जोड़े ते फिर ना जुड़े जुड़े गांठ पड़ जाए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा।
कि आपस में प्रेम बना रहे आपके और आपके पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, भाई बहन, दोस्तों के बीच डिप्लोमेसी से काम लीजिएगा। कई बार सत्य भी कड़वा होता है, सत्य को भी इस तरह से कहना चाहिए। अगर आप किसी की भलाई के लिए ही कह रहे हैं तो इस तरह से कहना चाहिए ताकि उसकी समझ में आए, वो उसका ज्ञान तो समझ पाए, उसका अर्थ तो समझ पाए, तभी तो उसका कोई फ़ायदा होगा। इस चीज़ का भी ध्यान रखें। अब इसके बाद हम आपके दूसरे भाव की बात करें, जो धन का भाव है, उसका स्वामी मंगल है जो छठे भाव में गया हुआ है और वक्री है। दूसरे भाव का स्वामी जब छठे भाव में आता है तो ऋण ऋण का खतरा रहता है, मतलब कर्ज ना लें, बड़ा कर्ज ना लें, क्योंकि मंगल है यहाँ पर, उतारने में दिक्कत हो सकती है, पैसे का नुकसान भी हो सकता है, पर सर्विस के लिए अच्छा है, क्योंकि ये जो है अर्थ भाव है, दो छः दस, अगर इनके स्वामी एक दूसरे में जाते हैं तो अर्थ त्रिकोण में जाते हैं, तो सर्विस अगर आप किसी को, अगर आपका जॉब है, गवर्नमेंट जॉब में आप काम करते हैं, आप वकील हैं, आप डॉक्टर हैं, आप पुलिस में हैं, किसी भी गवर्नमेंट जॉब में हैं, तो उसके लिए अच्छा है, पर पैसे का कोई खर्च भी आ सकता है, यहाँ पर इसकी पूरी संभावना है। मंगल चूंकि वक्री हैं और सप्तम के स्वामी हैं और धर्म मतलब कि दूसरे भाव के स्वामी हैं, धन के स्वामी हैं, और कहाँ पर आ रहे हैं, छठे भाव में आ रहे हैं, तो फैमिली से दूरी बन सकती है, अपने पार्टनर से दूरी बन सकती है, पति पत्नी से दूरी बन सकती है, प्रेमी प्रेमिका से दूरी बन सकती है, आपस में थोड़ी सी दूरी मंगल यहाँ ला सकते हैं, या फिर उनके स्वास्थ्य में थोड़ा कमी ला सकते हैं। इसका एक अच्छा मतलब भी निकाला जा सकता है कि छठा भाग मतलब रोग ऋण शत्रु, तो वो व्यक्ति सेवा में जा सकता है, उसकी कोई सरकारी जॉब लग सकती है, क्योंकि ये भाव नौकरी का भी है। हर उसका दो तीन मतलब होते हैं, उनमें से कौन सा मतलब होगा डिपेंड करता है घर ग्रह कितना मजबूत है, उस पर दृष्टियां कैसी पड़ रही हैं, आपकी कुंडली में कैसा है। जैसे फिलहाल में मंगल को देखें तो शुक्र की दृष्टि है तो अच्छा भी लेकर आएगा। शुक्र और मंगल का आमना सामना कामुकता को बढ़ाएगा, मन को एक दूसरे में लगाएगा, पति पत्नी के बीच, लड़के लड़की के बीच, स्त्री पुरुष के बीच जो आकर्षण होगा उसमें आप एक वृद्धि फील करेंगे। और ऊपर से शुक्र का बारे में भाव में आपको सुख भोग की तरफ ले जाएगा, पर उसमें थोड़ा लिमिटेशन रखना है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा बढ़ता है तो फिर स्वास्थ्य में दिक्कत यहाँ सूर्य कर सकते हैं, और अगर लिमिट में रहेंगे तो अच्छा है, तब तो उसका लाभ ही लाभ होगा, क्योंकि आनंद तो ईश्वर का स्वरूप है। अगर धर्मपूर्ण आनंद है तो वो ऑफ कोर्स मोक्ष की तरफ ले जाता है, इसमें कोई शक नहीं है। अगर हम देखें और आगे बढ़ें, अपना बढ़ाते हैं, गुरु को लाते हैं। भाई गुरु क्या करेंगे? गुरु 20 तारीख तक तीसरे के स्वामी तीसरे ही भाव में रहेंगे। एक तरह का पराक्रम योग है, मेहनत करेंगे आप, जितनी मेहनत करेंगे उतना आपका भाग्य साथ रहेगा। कर्म करना जरूरी है, कर्म करेंगे तो भाग्य आपका अवश्य साथ देगा, लाभ भी आपको अवश्य होगा, क्योंकि यहाँ बैठे गुरु की दृष्टि सप्तम पर है नवम पर है और एकादश पर है। मतलब कि एक तो शादी विवाह के बड़े स्ट्रांग योग बन रहे हैं, किसी से मुलाकात के, किसी से प्रेम के, आपके जीवन में किसी के आने के, वो लोग पूछते रहते हैं कि रिश्ता आएगा, कब इसकी शादी की है। तो ग्रह तो यही दिखा रहे हैं कि कि चल रहा है समय, हो सकता है अगर जन्म पत्री में ही कोई प्रॉब्लम है, उसमें लेट मैरिज वगैरह है तो फिर उसमें दिक्कत होती है। हालांकि ज्योतिषी के पास जाएंगे तो वो आपको बताएगा अभी चांसेज है, अभी तो 20 तारीख तक गुरु इसको देख रहे हैं, 20 तारीख तक चांसेज है, 20 तारीख तक नौवें भाव को भी देख रहे हैं जिससे नवमांश चार्ट बनता है, शादी का चार्ट बनता है। तो 20 तारीख तक बहुत ज़्यादा स्ट्रांग योग बने हुए हैं शादी विवाह, कोई इच्छा पूर्ति के, चाहे वो शादी की हो, चाहे घर में पुत्र रत्न की पत, या फिर नन्ही परी आने की बात हो, तो दोनों ही केस में गुरु यहाँ पर आपका साथ देने आए हुए हैं। गुरु की दृष्टि, पंचम दृष्टि जो है आपको बिजनेस में भी एक्सपर्ट बनाएगी। बिजनेस कैसे करना होता है, बिजनेस पे कहाँ ध्यान देना है, उसमें आपकी दिमाग चलेगा, पैसा किस तरह कमाया जाता है। जैसे कि बहुत सारे महान लोग कह चुके हैं कि <clears throat> जितना लोग आपको जानेंगे, जितना आप सर्विस दे सकते हैं, उतना आप पैसा कमा सकते हैं। ये बात अजीब लगेगी, बात यही सही है कि आप जितनी सर्विस दे सकते हैं, जितने ज़्यादा लोगों को, ऐसा ना हो कि एक कोई सर्विस दे वही आपका सब कुछ चला जाए और उसके बाद फिर आपके पास देने को ही ना बचे, तो ये बिजनेस वाली सोच नहीं हुई। इस तरह से सर्विस हो कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपको सर्विस मिले, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपसे फ़ायदा उठा पाएँ, तो फिर आपका भी फ़ायदा होने से कोई नहीं रोक सकता, इस बात में कोई शक नहीं है। यही बेस है मार्केटिंग कहिए, सेल्स कहिए, बिजनेस कहिए, कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना है, उनका भला करना है, उनका अच्छा करना है, उनको कुछ देना है। लोग भी आपका साथ देंगे अगर आप उनका साथ देंगे तो, आज नहीं तो कल, थोड़ी देर में ही सही पर देंगे जरूर। तो गुरु की ये सप्तम दृष्टि ये कहती है, पंचम दृष्टि ये कहती है, सप्तम दृष्टि आपका ध्यान ज्ञान की तरफ, टूर टूरिज्म की तरफ, फिलोसॉफी की तरफ, लॉ की तरफ ले जा सकती है, ज्ञान वर्धन की तरफ ले जा सकती है, यात्राओं के थ्रू आपको लाभ करा सकती है, आपके गुरु के थ्रू, आपके पिता के थ्रू। और ऐसी बातें जैसे ज्ञान की बातें, जैसे विवेकानंद हैं, फिलोसॉफी है, और हमारे उपनिषद हुए, हमारा गीता हुई, इन सब में आपका इंटरेस्ट आ सकता है और इससे थ्रू, इसके थ्रू आप कुछ अपने आ, लाभ भी कमा सकते हैं, इसके थ्रू आपको कुछ आनंद भी मिल सकता है, इसके थ्रू आपके कुछ दोस्त भी बन सकते हैं, इसके थ्रू आपको कुछ फेम भी मिल सकती है। अगर आप टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, डॉक्टर हैं, कोई कंसल्टेंट हैं, उसमें भी बैंक में है, प्रोफेशन गोल्ड से रिलेटेड आपका काम है, गुरु से रिलेटेड आपका काम है, तो उसमें आपके लिए गुरु यहाँ पर भाग्य लेकर आ रहे हैं। कब तक? 20 तारीख तक।
एकादश भाव को दृष्टि डालकर आपकी इच्छा को पूर्ति करेंगे, बड़े भाई से आपके रिश्तों को सुधारेंगे, आपके सर्कल को बड़ा करेंगे, तो बहुत सारी अच्छी चीजें ला रहे हैं। 20 के बाद गुरु यहाँ आएंगे और शनि के साथ बैठ जाएंगे और दोनों मिलकर आपके दसम भाव को देखेंगे। 20 तारीख के बाद आपके कार्य में, पद में, प्रतिष्ठा में अकस्मात कोई बहुत बड़ा चेंज आ सकता है शनि की ढैया के बावजूद, क्योंकि ये ऐतिहासिक क्षण होता है जब गुरु शनि एक साथ आते हैं और दसम भाव को देखते हैं। और इसके साथ साथ जब गुरु यहाँ पर आएंगे, उनकी दृष्टि राहु पर भी होगी, तो अष्टम बैठे राहु भी कुछ हद तक शुभ हो जाएंगे। इसके बारे में मैंने अलग से भी वीडियो बनाया है जिसमें ज़्यादा हमने गुरु के बारे में बताया है, तो उसको भी आप ज़रूर देखिएगा। गुरु शनि की एक साथ युति यहाँ पर घर, गाड़ी, बंगला खरीदने के लिए भी अच्छी है, उसके भी चांसेस यहाँ पर बनते हैं। 14 तारीख तक धन के मामले में, में हम बात कर चुके हैं कि धन का स्वामी छठे भाव में है, तो किसी को ज़्यादा पैसा देना नहीं है, उसे आने में मुश्किल हो सकती है। रोग ऋण शत्रु से मंगल यहाँ पर एक तरह से अच्छे ही हैं, पर फिर भी छठे भाव में मंगल अच्छे माने जाते हैं, पर फिर भी सप्तम का स्वामी अष्टम में गया तो पति का, पत्नी का, प्रेमी का, प्रेमिका का, दोस्तों का थोड़ा सा ख्याल रखना है, उसमें वो थोड़ी खटपट करा सकते हैं, खर्चे को बढ़ा सकते हैं। अगर हम गुरु की बात करें जो हमने की सीधी दृष्टि की, तो जब वो यहाँ पर आएंगे, पर उसके अलावा उनकी पंचम दृष्टि जो 1 2 3 4 5 20 तारीख के पास जो राहु पर पड़ेगी, तो आपका अचानक से ध्यान अकल्ट की तरफ, एस्ट्रोलॉजी की तरफ, ज्योतिष की तरफ, और कभी-कभी कह सकते हैं कुछ ऐसी चीज़ें, छिपी चीज़ें होती हैं, जैसे आ, कुछ छिपे रिश्ते, कुछ ऐसी बात जो बहुत ज़्यादा खोल खोल के ना बताई जा सके, जैसे आ, सेक्स हो गया, कुछ इस तरह की चीज़ें जो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा उसकी तरफ भी ध्यान जा सकता है, वो चीज़ें भी हो सकती हैं। और दूसरा पहलू भी है कि आपका जीवन में अकल्ट, एस्ट्रोलॉजी, धर्म, धर्म के पीछे क्या है, ईश्वर को समझना, ये माया क्या है, ये मृत्यु के बाद क्या होता है, आत्मा क्या होती है, जीवात्मा क्या होती है, पंचकोश क्या है, प्राण में, ज्ञान में, आनंद में, विज्ञान में, ये सब कोर्स ये है क्या चक्कर, तो उन चीज़ों की तरफ चक्रा मेडिटेशन क्या है, कुंडलिनी क्या है, इसका क्या संबंध होता है, राजयोग क्या है, हठ योग क्या है, भक्ति योग क्या है, कर्म योग क्या है, इन सब के प्रति आपका ध्यान आकर्षित कर सकते हैं। इन चीज़ों में आपको इंटरेस्ट आ सकता है। मौत के बाद क्या होता है, भूत वास्तव में होते भी हैं या नहीं, ये गंधर्व लोक, स्वर्ग लोक, यम लोक, वो सब अलग-अलग है, यहीं पर ऐसा तो नहीं कि यहीं पर हो, सिर्फ हमें दिखाई ना देता हो। जैसे रेडियो होती है, जो फ्रिक्वेंसी होती है वही गाना चलता है, बाकी दूसरे गाने भी वहीं होते हैं। ऐसे ही टीवी भी होता है, जो सिग्नल होता है वही देख पाते हैं, बाकी वो कंटिन्यूसली वो चीज़ें तो सब वहीं पर हैं, बस आपको वही दिख रहा है जहाँ तक आप देख पा रहे हैं, जहाँ तक आपकी पहुँच है। कहीं इसलिए तो ऋषियों ने इसे माया तो नहीं कहा, या फिर जो हमको सॉलिड दिख रहा है वो सॉलिड हो ही ना, जैसा कि अब प्रूव हो चुका है कि जो एटम है वो रूप भी तब लेता है जब उसे कोई देखता है तो वो कण बन जाता है, नहीं देखता है तो वेव बन जाती है। मतलब चीज़ें जैसी दिखती हैं वैसी है नहीं, जब उन्हें कोई देखता नहीं है तो वो कुछ और है, जब कोई देखता है तो वो कुछ और है। मशीन भी देखती है तो कण बदल जाते हैं। तो यही तो कहीं माया नहीं है। इस तरफ आपका ध्यान ले जा सकते हैं गुरु। और उनकी जो नवम दृष्टि जो यहाँ पर आएगी तब तक शुक्र यहाँ से जा चुके होंगे। खर्चा बढ़ाएगी पर अच्छी चीज़ों पर, यात्रा कराएगी विदेश की। अब पता है मुझे कि वो नहीं खुले फ्लाइट्स, पर हो सकता है कहीं आसपास की यात्रा ही हो जाए। अब वो कोरोना जो है ग्लोबल प्रॉब्लम है, वो उसमें कुंडली का दोष नहीं है, पूरी की पूरी कंपनी बंद हो गई है, तो सबकी कुंडलियां मैंने देखा खराब नहीं है, थोड़ा बहुत टफ टाइम जरूर है। एक ग्लोबल कुंडली भी होती है, एक व्यक्ति की कुंडली होती है, तो नॉर्मली व्यक्ति की कुंडली ही डोमिनेट करती है, पर कभी कोई प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो तो उसमें उसकी कुंडली उसकी मदद तो करती है, पर वो कई बार बड़ी कुंडली का जो प्रकोप है छोटी कुंडली पे भारी पड़ जाता है, ऐसा कई बार देखा गया है। अब देखिए गुरु की बात की हमने, खर्चा बढ़ सकता है किसी चीज़ पे, अच्छी चीज़ पे खर्चा हो सकता है। यहाँ से भी गुरु आपका थोड़ा स्वास्थ्य का ध्यान रखें और किसी से लड़ाई झगड़े में ना पड़ें, क्योंकि मंगल का यहाँ पर रहना और गुरु की यहाँ पर दृष्टि आना, अगर लड़ाई झगड़े में पड़ते हैं तो कई बार कोर्ट कचहरी का चक्कर पड़ सकता है। जरूरी नहीं है, पड़ सकता है, जरूरी नहीं है। और इसके बाद हम आ जाते हैं हम शनि पर। शनि की हम बातें कर ही रहे हैं, सचिन, सचिन, सचिन को माफ़ कीजिएगा, शनि की ढैया चल रही है और शनि की ढैया मेहनत कराती है, आपको बड़े के लिए तैयार करती है, आपको उड़ना सिखाती है। देखिए कर्म उड़ान है, कर्म ही भाग्य है, भाग्य से कर्म नहीं बनता, कर्म से भाग्य बनता है। पहले कर्म है फिर भाग्य है। तो यहाँ से शनि आपको डिफिकल्ट सिचुएशन में डालेंगे, एक प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, उसको फिर उसके लिए आपको मेहनत करनी होती है, अपने आप को डेवलप करना होगा, उसको उसको सॉल्व करके दिखाना होता है एग्जाम की तरह कि भाई पेपर दे के दिखाओ। अगर आप उसको करते हैं तो फिर आपको इनाम भी मिलता है। तो आपको तैयार कर रहे हैं यहाँ पे शनि। और कई बार व्यक्ति ट्राई नहीं करते और कहते हैं मैं तो पास ही नहीं हो रहा, वो बाज वाली कहानी हो जाती है जो मैंने सुनाई है कई बार कि एक राजा को दो बाज मिलते हैं, एक बाज और वो उनको मंत्रियों को दे देता है। एक बाज तो बहुत अच्छा, मतलब तीन चार महीने में ही बहुत अच्छा उड़ता है, कलाबंदियाँ खाता है, सब कुछ सीखता है। दूसरा बाज कुछ खास नहीं करता। राजा को बाज बड़े प्रिय होते हैं और बाज होते भी बड़े राजसी और सुंदर हैं, पर नहीं उड़ता। तो मंत्री बताते हैं राजा को ऐसा है, तो राजा कहते हैं भाई उड़ाना तो पड़ेगा, मेरा बाज है। तो फिर पूरे जो राज्य है उसमें ढिढोरा पिटवा दिया जाता है कि भाई जो इस बाज को उड़ा देगा उसको हजार मुद्राएं मिलती हैं। तो एक व्यक्ति तैयार हो जाता है। एक ही व्यक्ति इसलिए तैयार होता है क्योंकि राजा का बाज है, अगर नहीं उड़ा तो फिर राजा कुछ भी उड़ा सकते हैं। पर फिर वो व्यक्ति सात ही दिन में उस बाज को उड़ा देता है। उस व्यक्ति की शर्त होती है कि जब मैं ट्रेनिंग दूंगा कोई देखेगा नहीं। तो जब वो बताता है, सात दिन बाद समाचार भिजवाता है कि अब ले जाइए अपने बाज को, तो राजा और मंत्री देखते हैं बाज उड़ रहा है, बड़ा उनको आश्चर्य होता है, ऐसा कैसे हो गया। तो वो उससे पूछते हैं भाई ऐसा कैसे? कहा देखिए महाराज मुझे अभय दीजिए माफ। तो राजा अभय देते हैं कि बिल्कुल, बड़ा सम्मान देते हैं। फिर वो बताता है कि मैंने ना इस राज को रा, इस बाज को ना बहुत ऊंची टहनी पे बैठा के फिर उस टहनी को काट दिया। राजा बोला अच्छा, कि फिर कि फिर कुछ नहीं सर। वो जब वो गिरा तो पहले तो गिरा, पर फिर उसने देखा अब कोई रास्ता नहीं है, तो उसने अपने पंख खोले और जब पंख खोले था तो बाज भाई, एबिलिटी तो थी, ताकत तो थी, और उड़ने लगा। और जब उड़ा तो फिर बाज है भाई, वो तो सिकंदर है आकाश का, और फिर कलाबांदियाँ खाने लगा कुछ ही देर में। तो ये वाली बात हो जाती है कई बार कि हम पंख ही नहीं खोलते हैं, या फिर कई बार हमें वो माहौल ही नहीं मिलता है। जैसा इतिहास में गवाह है कि जैसे हिंदुस्तान में बीच का जो टाइम रहा जब लड़कियां सिर्फ घर में ही रहती थीं, ना कोई डॉक्टर बनती थी, ना प्लेन, ना स्विमिंग करती थी, ना स्पोर्ट्स में जाती थी, तब भी उनके मंगल गुरु सब अच्छे होते थे। पर क्यों नहीं? क्योंकि उनको तो उड़ने ही नहीं दिया गया, उनको तो ज़मीन ही नहीं मिली। बीज की अपना महत्व है, पर अगर ज़मीन ही बंजर हो तो ना आम उड़, ना आम उगेगा ना बबूल। एक तो यह एक खुद बीज है कि भाई बोया पेड़ बबूल का तो अब आम कहाँ से आए। दोनों ही बातें सत्य हैं। तो जो लोग सुन रहे हैं इस वीडियो को, अपने बच्चों को ज़मीन पर ज़मीन दें। ज़मीन का मतलब इन्वायरमेंट दें, उनको मौका दें, उनके अंदर जो टैलेंट है उसको खिलने दें, उसको फूलने फलने दें। हर आदमी एक सा नहीं होता, सबकी सोच अलग होती है, उनको स्वतंत्रता भी दें और ख़ुद भी अच्छी अच्छी किताबें पढ़ें, ज्ञान की बातें पढ़ें और उनको भी उसकी तरफ प्रेरित करें। फिर जो उनके अंदर है वो निकल के आएगा, तब वो उड़ पाएंगे, तब वो वास्तव में वो कर पाएंगे जिसके लिए वो बने हैं। तो इसके साथ हम बढ़ते हैं अब शनि के बाद राहु मंगल पर बढ़ते हैं। मंगल रह गया भाई। मंगल यहाँ पर हम बात कर चुके हैं कि सप्तम का स्वामी है, दूसरे का स्वामी है, तो परिवार में कुछ खटपट हो सकती है, पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, उन सब में उसका थोड़ा सा ध्यान रखना है। मंगल आपके दोस्तों को दिखाते हैं, भाइयों को दिखाते हैं, उसका छठे में आना ये भी दिखाता है आपके दोस्तों से थोड़ा बहुत, खास करके छोटे भाइयों को ज़्यादा मंगल दिखाते हैं, लड़के फ्रेंड, मेल फ्रेंड्स को दिखाते हैं, तो उनके साथ थोड़ा गड़बड़ हो सकती है, उनसे थोड़ा संभल के रहें। इसके साथ साथ मंगल की चौथी दृष्टि पिता के भाव पर है और तो मंगल की दृष्टि नवम भाव पर पड़ रही है। मंगल जो है आपके कुंडली में बहुत ज़्यादा कारक नहीं है, सप्तमेश है, पर सप्तमेश की दृष्टि एक त्रिकोण पर पड़ रही है तो एक अच्छा ही है, मतलब पिता से लाभ होगा, ज्ञान से लाभ होगा और यात्राओं से भी आपको लाभ ही होगा, खास करके सत्रह तारीख के बाद, क्योंकि सूर्य भी नीच के नहीं रहेंगे। मंगल की सीधी दृष्टि शुक्र पर है, इस पे हम बात कर चुके हैं। मंगल की जो आखिरी दृष्टि है, अष्टम दृष्टि बुध पर है और सूर्य पर है। सूर्य पर तो यही है, आपको प्रताप बढ़ाएगी, आपका गुण बढ़ाएगी, पर थोड़ा गुस्सा ला सकती है, अधैर्यता ला सकती है। बुध पर जो दृष्टि है वो आपकी वाणी में थोड़ी सी लॉजिकल लाएगी, आप थिंकिंग क्रिटिकल होगी, आप हर चीज़ को समझ पाएंगे, पर थोड़ा सा ये भी आप थोड़ा ज़्यादा बोल सकते हैं, आप कुछ ऐसी बात बोल सकते हैं जो थोड़ी आपके खिलाफ चली जाए और उससे आपको प्रॉब्लम हो जाए। ये है, मतलब वाणी का ख्याल रखना है। वैसे भी याद रखिएगा लाइफ में never criticise, never complain, never condemn, never cry, never curse. मतलब जब भी आप क्रिटिसाइज करते हैं कि कमी निकालते हैं, वो बहुत आसान है, कमी निकालना बहुत आसान है। कंडेम करना, किसी चीज़ का खंडन करना बहुत आसान है, किसी चीज़ को बनाना बहुत मुश्किल है, किसी चीज़ को जोड़ना बहुत मुश्किल है, किसी चीज़ को संवारना बहुत मुश्किल है, किसी की तारीफ़ करना भी सच्ची बड़ा मुश्किल है। तो अगर ये सब चीज़ें सीखेंगे तो आप कहीं आगे जाएंगे, कहीं आगे जाएंगे। इसके बारे में कहानी है, पर हम पता नहीं, समय कम है, फिर कभी बताएंगे, गौतम बुद्ध और अंगुलीमाल की। चलिए सुनाई देते हैं। कहानी ऐसे है कि हल्ला था उस समय कि अंगुलीमाल जो बहुत ही भयंकर डाकू था, जिसने कसम खाई थी कि हजारों लोगों को वो मार डालेगा, और उसने बहुत सारे नौ सौ कुछ समथिंग लोगों को मार भी दिया था, और उसकी अंगुली पहन के वो जंगल में रहता था। सब डरते थे, राजा वाजा भी डरते थे, वहाँ से कोई जाता नहीं था। तो गौतम बुद्ध वहाँ से जा रहे थे, उनके साथ में उनका साथी था आनंद। तो आनंद ने कहा, तथागत उधर ना जाइए, वहाँ ना जाइए, वहाँ अंगुलीमाल रहता है और वो इंसान नहीं है कि आप उसको ज्ञान देंगे और वो समझ लेगा। वो इतने आदमियों को मार दिया उसने, उसकी माता तक उससे मिलने नहीं जाती, क्या पता मुझे ही मार दे, आप वहां ना जाइए। तो बुद्ध कहते हैं कि ज्ञानी बुद्ध किसी अशुभ की आशंका से, किसी अपने अशुभ की आशंका से धर्म के पाथ को नहीं छोड़ सकते। मैं तो जाऊंगा, तुझे नहीं आना तो मत आ। तो बुद्ध जाते हैं। जब बुद्ध जाते हैं, अंगुलीमाल दूर से देखता है, उनको बोलता है, ठहर सन्यासी, अभी आ रहा हूं मैं। बहुत खुश हो जाता है कि भाई अब तो कसम पूरी होगी, इतना तंदुरुस्त व्यक्ति आ रहा है, मारने में भी मजा आएगा। वो इस आदमी को आदत पड़ जाती है किसी भी करने की। पर एक अजीब बात थी, क्योंकि बुद्ध की नज़रों में बिल्कुल डर नहीं था, उन्हें तो मृत्यु से पार जा चुके थे। तो ये बात फिर जो है अंगुलीमाल भी फील कर पा रहा था, इसी वजह से उसके थोड़ा हाथ भी कांपने लगे, क्योंकि कुछ अजीब ही बात है, लोग उससे भागते थे, ये उसकी तरफ भाग रहा है। तो क्या बात हुई? तो कहता है, ए सन्यासी रुक जा, आगे मत बढ़। पर बुद्ध कहाँ रुकने वाले थे, वो तो पास आ गए। बुद्ध आगे बोले, मैं तो तुझे ही रोकने आया हूँ, मैं तो तुझे ही रोकने आया हूँ। तो वो बोला, तू जानता नहीं मैं काट दूंगा, गला काट दूंगा, इस तरह से। तो बुद्ध बोलते हैं कि गला तो बाद में काटेगा, पहले टहनी ही काट के दिखा, टहनी ही तोड़ के दिखा। तो वो फटाक से एक बड़ी टहनी काट देता है। तो बुद्ध बोलते हैं कि चलो ठीक है, माना तूने टहनी काट दी, पर अब जरा इसे जोड़ के दिखा। तो वो बोलता है कि आप मूर्ख हो क्या, मतलब दिखते तो बहुत खूबसूरत, इतना तेज चमक रहा है, सन्यासी हो, कि कैसे मैं जोड़ सकता हूँ एक टहनी को। तभी बुद्ध कहते हैं कि यही तो मैं समझाने आया हूँ कि तोड़ना तो बहुत मुश्किल है, कमी निकालना तो बहुत आसान है, जोड़ना बहुत बहुत आ, तोड़ना तो बहुत आसान है और जोड़ना बहुत मुश्किल है, संवारना बहुत मुश्किल है। तब उसे एहसास होता है कि उसने क्या किया, कि एक टहनी तक जोड़ नहीं पाता व्यक्ति, तोड़ने में तो क्या है। तो फिर वो उसके बाद बुद्धम शरणम गच्छामि, सीधी सी बात है, बुद्ध उसका कायल हो जाता है, वहीं जाता है, सन्यासी बन जाता है। उसके बाद तो उसे लोग पीटते हैं तब भी वो जवाब नहीं देता। इस तरह की कहानी मिलती है, उसको घायल कर देते हैं तब भी जवाब नहीं देता, क्योंकि वो दिल से किसी चीज़ को मान लेता है। इसीलिए हमारे उसमें कहा जाता है कि कोई भी व्रत दिल से करिए, मन से करिए, तो सारे पाप मुक्त हो जाएंगे। दिल से करने की बात है, ऐसा नहीं कि ऊपर से और अंदर से कुछ, और आज मन आपका पवित्र है और कल नहीं। अंगुलीमाल जब पवित्र हुआ तो फिर हमेशा के लिए हो गया। उसी परिवर्तन की, उसी व्रत की बात होती है, उसी त्यौहार की बात होती है। जब हम एकादशी या किसी व्रत के बारे में सुनते हैं कि सच्चे मन पवित्र से अगर आप उसका पालन करते हैं तो प्रभु सारे पाप मुक्त कर देता है, वो इसी कंडीशन की बात होती है। तो उस कंडीशन में कोई जाए तो जैसे वो सब कुछ बदल गया था, अगर ऐसे व्यक्ति बदल जाए तो बिल्कुल ईश्वर को आपको दंड देने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो आपके पाप अवश्य माफ़ कर देगा। तो हम मंगल की बात कर रहे थे, एक तरह से हमने सारे ग्रहों की बात कर ली है और इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करूंगा। मुझे आशा है आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, और अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी देख पाएँ। घंटी वाला जो बटन है दबाना मत भूलिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जा सके। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का। आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है। प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। और इसके बाद हम बात करेंगे हमारे त्योहारों के बारे में और व्रत के बारे में। चलिए अब बात करते हैं त्योहारों के बारे में। इस महीने बड़े अच्छे और बहुत सारे त्यौहार हैं, बहुत सारे त्यौहार हैं। और त्यौहार का मतलब होता है खुशी, हंसी, आपस में मिलना, दोस्तों को गिफ्ट देना, दोस्तों से गिफ्ट लेना, अपने भाई बहन, पिता माता सभी के प्रति प्रेम व्यक्त करना और खुश खुश रहना। एक्चुअली ये दिखाता है कि खुशी ज़रूरी है लाइफ में। खुशी से ही व्यक्ति कुछ कर सकता है। हंसी खुशी व्यक्ति तैयारी भी अच्छी कर सकता है एग्जाम की, नौकरी भी अच्छी कर सकता है, व्यापार भी अच्छा कर सकता है। और स्पिरिचुअल पाथ पर रहने वाला तो खुशी जरूरी है, वहाँ तो पहली चीज़ ही है। चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, ईश्वर स्वयं आनंद स्वरूप है, तो आनंदित व्यक्ति ही कुछ कर पाता है। इसीलिए त्योहारों का इतना महत्व है। हम थोड़ा सा गलती ये कर लेते हैं कि हम कुछ बनने के लिए उसके बाद सोचते हैं कि उससे आनंद आएगा। ऐसा नहीं है, कुछ बनने के लिए आनंद होना जरूरी है। वो गोल नहीं है, वो तो ज़रूरत है, वो तो एक पहली चीज़ है। अगर आप खुश हैं, आनंदित हैं, तो आप बहुत ऊपर जा सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। खैर, इस महीने के जो त्यौहार हैं, सबसे पहला, पहले त्योहारों की फिर व्रत की बात करेंगे। सबसे पहला त्यौहार है करवा चौथ का त्यौहार है। इस त्यौहार में स्त्रियां अपने पति के लिए व्रत करती हैं और इसमें वो कहानी भी है सावित्री वाली, तीन पग आगे बढ़े थे तो यमराज से उनको वापस ले आई। तो यहाँ से स्त्री की ताकत, इसलिए स्त्री की संकल्प शक्ति का एक उदाहरण मिलता है। जो यम, जो काल को, काल से भी अपने पति को वापस ले ला सकती है, वो कितनी शक्तिशाली हो सकती है स्त्री। तो ये उसको कमज़ोर समझना या क्या फिजिकली, ये एक भ्रम है, कोरा भ्रम है। हम अगर अपने इतिहास को जाएं, माता अनुसुईया की कथा, अदिति की कथा अगर हम पढ़ें तो इस मेरे ख्याल से पुरुषों से भी ज़्यादा उनमें बहुत सारी ऐसी एबिलिटीज़ हैं जिसके लिए वो पूजा के योग्य हैं, सम्मान के योग्य हैं, और हमें उसको समझना चाहिए, उसको उभारना चाहिए, उसको सामने लाना चाहिए। तो करवा चौथ का त्यौहार है, बहुत खूबसूरत त्यौहार है। उसके बाद धनतेरस माता लक्ष्मी का है। इस दिन भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग जगह पर अपना अपना है। माता लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की पूजा होती है। कुछ सामान खरीद के लाते हैं तो बोलते हैं कि लक्ष्मी आएगी, धन आएगा। बात भी सही है। वो कहने का मतलब ये है कि आप खर्च करते हैं तो आप कमाते भी हैं। आप सिर्फ बचा के तो अमीर नहीं हो सकते। आप जिस भी व्यक्ति को ले लो, जिसको भी ले लो दुनिया में, जो बहुत अमीर अमीर व्यक्ति हैं, वो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल खर्च नहीं करते। उनका खर्च होता है, उनके घर करोड़ों में होते हैं, उनका खर्चा भी काफ़ी होता है, पर उससे कमाते भी बहुत ज़्यादा हैं। उनका फोकस कमाने की तरफ होता है, अपने आप को एंजॉय करने की तरफ और दूसरों को भी, दूसरों के लिए भी कुछ करने की तरफ। देखिए, अगर आपके आप पास ही कुछ नहीं है तो आप दूसरे का क्या कर पाएंगे। और जो व्यक्ति ये कहता है कि भाई संसार माया है, तो वो कहता तो सही है, पर उसका ये मतलब कतई नहीं है कि आप पैसा नहीं कमाएं या धन ना कमाएं। और जो ऐसा कहता भी हो, उसके पास जो भी हो, आश्रम हो, जो भी हो, उससे कहो कि भाई इसे मुझे दे दो। वो माया वाला वो बहुत बड़ा टॉपिक है, पर उसका अर्थ कई बार लोग ऐसा ले लेते हैं कि धन, धन तो स्वयं माता लक्ष्मी है। हाँ, वो अच्छे तरीके से आना चाहिए, उसका उपयोग अच्छे काम में होना चाहिए, उसका उपयोग दया के लिए, बूढ़े व्यक्तियों के लिए, माता पिता के लिए, आसपास के लिए, उन सबको सहायता करने के लिए होना चाहिए। उसका जो मेन मकसद पैसा कमाना ना हो कि एक व्यक्ति जो पैसा कमा सके, जो कि संसार को सस्टेनेंस दे सके। इसीलिए माता लक्ष्मी के पति कौन है? विष्णु है। और यहाँ पर हम विष्णु के रूप में, हम ही ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, हम लोग ही उनका काम कर रहे हैं, हमारे अंदर ही ईश्वर है, अहम ब्रह्मास्मि। तो जो व्यक्ति धन कमा रहे हैं वो कितने लोगों को रोजगार दे रहे हैं, लोगों का काम चल रहा है, तो एक तरह वो सस्टेनेंस दे रहे हैं, विष्णु का काम कर रहे हैं। तो ये बहुत खूबसूरत त्यौहार है। और उसके बाद है दीपावली, चौदह तारीख को, तेरह की धनतेरस, चार नवंबर का आपका करवा चौथ, तेरह का धनतेरस और चौदह तारीख के दीपावली। तो आप सभी को दीपावली की हार्दिक बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत महान त्यौहार है। भगवान श्री राम जब वापस आए थे अयोध्या से, तो ये आपको प्रकाश की अंधकार के ऊपर, ज्ञान की अज्ञान के ऊपर, पाप की पुण्य, मतलब पाप के ऊपर पुण्य की जो जीत है, अच्छाई की बुराई के ऊपर जीत को दिखाता है, उस सिंबल को दिखाता है। राम हमारे यहाँ पुरुषोत्तम मर्यादा भगवान श्री राम, जो उनकी सारी की सारी जीवनी है, एक एक से एक बात से भरी पड़ी है। ऐसा व्यक्ति जो श्री पूरे भारतवर्ष का राज लेने के योग्य था, प्रजा भी उसके उसमें थी, राजा भी उसके पक्ष में थे और वो भी बहुत योग्य था। वो सिर्फ अपने माता पिता के कहने पर चौदह साल के लिए सब कुछ छोड़ के चला जाता है। ऐसा त्याग धन के मामले में कम ही मिलता है। इतना बड़ा जो उसका है नियम के अकॉर्डिंग भी और लोगों की उसके अकॉर्डिंग भी और जो उसकी आ, कह सकते हैं एबिलिटी के अकॉर्डिंग भी, फिर भी चला जाता है। और सिर्फ इसी वजह से एक तो माता पिता ने कहा, दूसरा उसने कहा, सोचा होगा कि अगर अब वो मना करेंगे तो भाइयों के बीच में शायद कुछ हो, तो उसने पेशेंस रखा। उस कंडीशन में जो उसे सही लगा, उसने अपनी प्रायोरिटी जो चुनी, उसी के कारण वो कौन कहलाए? मर्यादा भा मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम कहलाए। तो रामायण को भी पढ़ें, उसमें जो जितनी सारी खूबियां हैं उन सबको भी सीखें। बहुत खूबियां हैं। हनुमान जी की कथा आएगी तो हनुमान जी तो बहुत ही हैं, हनुमान जी में लाखों गुण भरे पड़े हैं। एक तो वो हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, मन से प्रसन्न रहते हैं, अपने जो भी उनका लक्ष्य है, साध्य है, भक्त हैं जिसके, उसके प्रति सात समुंदर तो क्या वो पूरी दुनिया को आ, मतलब पार कर सकते हैं। तो इतना श्रद्धा जो गोल के प्रति सिखाते हैं, तो उनके तो एक दो परसेंट भी गुण आपके पास आए तो आप भवसागर और क्या बोलते हैं उसको, वैतरणी, वो सब तर जाएंगे। तो रामायण पढ़ें, रामचरितमानस पढ़ें, हनुमान जी के बारे में जानें और दिवाली खुशियों से मनाएं। गोवर्धन पूजा पंद्रह तारीख की, जहाँ भगवान कृष्ण ने अपनी कन्नी उंगली के ऊपर जो गोवर्धन पर्वत है उसको उठा लिया था। जब इंद्रदेव नाराज हो गए तो इंद्र ने वर्षा की थी, तो उन्होंने कहा तब मेरी शरण में आओ, और फिर बाद में इंद्र ने माफ़ी मांगी थी। तो कहने का पर्पज यहाँ पर यही था, कर्म के प्रति एक तो उनका ध्यान था कि आप उस की पूजा कर रहे हैं तो उससे तो अच्छा इस गोवर्धन की पूजा करो जिसकी गाय जो हैं हमारी जो है चारा खाती हैं, जो हमें बहुत कुछ देता है। और फिर इंद्र का तो ये कर्तव्य है कि वो बारिश करे, परमात्मा की पूजा ही करनी है तो सिर्फ उस परमात्मा की करो जो इंद्र का भी कारण है और अग्नि का भी कारण है, जल का भी कारण है और सब कुछ का जो एक परमात्मा है जो उस भगवान श्री कृष्ण हैं, क्योंकि उनका असली रूप वही है। उन्होंने कहा कि सारा संसार, सारी दुनिया, सारा यूनिवर्स मेरे अंदर है, मैं हर एक कण के अंदर हूँ, उसके बावजूद भी वो मेरे अंदर नहीं है, मतलब फिजिकली नहीं है। जिस तरह से आकाश में बादल रहते हैं पर वास्तव में वो आकाश को छूते नहीं है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है शब्दों में समझाना, क्योंकि ईश्वर को समझना तो शब्दों में पॉसिबल नहीं है। उन्होंने कोशिश की है समझाने की, थोड़ा सा थोड़ा सा उसके आसपास पहुंचाने की। तो गोवर्धन पूजा, उसके बाद भाई दूज, भाई बहन का त्यौहार, पवित्र त्यौहार, जिसमें बहन जो है भाई के लिए कुछ आ, लंबी उम्र के लिए वो करती हैं, भाई उनसे रक्षा का वचन देते हैं कि वो उनकी रक्षा करेंगे। इस तरह से ये त्यौहार भी अलग अलग तरह से मनाया जाता है, पर एक तरह का पवित्रता का त्यौहार है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिलेशन करता है भाई बहन के बीच, और पारिवारिक त्यौहार है, प्रेम बढ़ता है। देखिए प्रेम ही जीवन का सार है, बाकी तो सब उसको पाने के तरीके हैं, प्रेम, आनंद और जो आत्मीयता है वो मोह नहीं, आत्मीयता, क्योंकि हर किसी में ईश्वर है, हर के प्रति जो आत्मी के अंदर जो आत्मीयता है, जो प्रेम है, वही सार है। तो त्यौहार उसका एक कारण है, एक इंस्ट्रूमेंट टाइप से है, उस तक पहुंचाने का एक तरीका है। जो भी हम करते हैं, जैसे पूजा करते हैं, तो वो हमको जगाने का एक तरीका है, और उसका असली मकसद जो लोग समझते हैं वो बहुत फर्स्ट क्लास, बहुत अच्छी चीज़ है। जो नहीं समझते हैं वो भी समझें, इसके बारे में पढ़ें, सेंस क्या है उसको समझने की कोशिश करें, क्योंकि वो उसका जो मेन मकसद है वो आपको जगाना है, उठाना है और आपको अपने लक्ष्य तक ले जाने की कोशिश करना है। और कभी थको नहीं, उसके लिए वो एनर्जी देते हैं आपको। पूजा एनर्जी देती है, व्रत एनर्जी देते हैं, मन को कंट्रोल में लाते हैं, और जिसने मन को जीत लिया उसने संसार को जीत लिया। इसके बाद 20 तारीख की छठ पूजा है और 30 तारीख की श्री गुरु नानक जयंती है। देखिए गुरुओं को हमारे जो संस्कृति है उसमें बड़ा सम्मान दिया गया है गुरुओं को। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए।
तो ईश्वर से भी पहले गुरु की पूजा की जाती है, क्योंकि गुरु ही हैं वो जो आपको ज्ञान देते हैं। उस ज्ञान के बिना ईश्वर को पाना बड़ा मुश्किल होता है। हालांकि गुरु भी ईश्वर स्वरूप ही हैं, क्योंकि हर सब तरफ परमात्मा है, पर फिजिकली पहले हम गुरु को ही देखते हैं, माता को देखते हैं, पिता को देखते हैं, वो हमारे पहले गुरु होते हैं। तो उनका बड़ा महत्व है, उनका बड़ा महत्व है। और ये रेस्पॉन्सिबिलिटी गुरु, गुरुओं की भी बन जाती है कि वो इतने महत्वपूर्ण है कि अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दें, अच्छी सराउंडिंग्स दें। क्योंकि अगर बंजर भूमि में आप आम का भी पेड़ डाल दो तो वो उगता नहीं है। भूमि मतलब एनवायरनमेंट, बीज मतलब स्वयं बच्चा। तो जहाँ तक बीज का इम्पोर्टेंट है, जैसे कहते हैं कि बोआ, बोया बीज बबूल का तो आम कहाँ से आए, तो आधी बात है कहानी की, आधे रास्ते की बात है, कहानी का आधा पार्ट है। दूसरा पार्ट वो जमीन भी है कि जहाँ बोया वो कहाँ है भाई। तो वो जो एनवायरनमेंट हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी बहुत बड़ी बात है। जैसे कि अब एनवायरनमेंट मिल रहा है तो हमारी बहनें माताएं कितना कुछ कर रही हैं, फ्लाइट उड़ा रही हैं, एयरफोर्स में जा रही हैं, स्पोर्ट्स में जा रही हैं, स्विमिंग में जा रही हैं, और बाहर भी, बाहर भी जा रही हैं, अपने ऊपर बो रही हैं, अपनी अपनी पूरी पूरी कंपनी की मालिक बन गई हैं। और जब एनवायरनमेंट नहीं था तो ग्रहों के ऐसे ही होने के बावजूद कोई एक आध को छोड़कर, एक्सेप्शनल आर ऑलवेज there, वो बेचारी कुछ कर नहीं पा रही थी। तो ऐसा नहीं उनमें कमी थी, हम में ही कमी थी, हम में ही कमी थी, हमने वो एनवायरनमेंट ही नहीं दिया। इसके बाद ये तो थे हमारे त्यौहार। अब व्रत की बात कर लें। व्रत बहुत महत्वपूर्ण है। व्रत का मतलब होता है अपने आप को स्ट्रांग बनाना। आप वीक नहीं होते जब खाना नहीं खाते। आपके दिल की जो सबसे महत्वपूर्ण शक्ति है कि आपने जो संकल्प लिया आप उसे कर पा रहे हैं। और बहुत से लोग व्रत को ऐसा भी है कि वो उससे ज़्यादा खा लेते हैं तो गलत करते हैं। व्रत का मतलब यही है कि मन को साधना, दिल को साधना, पल बलपूर्वक नहीं, समझदारी के साथ, अपने संकल्प के साथ कि मन करे ही ना, फिर वो और भी चीज़ें जो आप डिसाइड करेंगे जीवन में उसमें भी आपकी सहायता करेगा। तो पहला व्रत तो करवा चौथ का ही है, त्योहार भी है, व्रत भी है। फिर ग्यारह तारीख की रामा एकादशी है। यहाँ रामा माता लक्ष्मी से जुड़ा हुआ एकादशी है, धन धान्य को देने वाली एकादशी है। सच्चे मन, सच्चे दिल और पवित्र भावनाओं के साथ अगर एक त्यौहार किया जाए, हालांकि पूरे दिन पवित्र भावना जो रखेगा वो तो आगे भी पवित्र ही हो जाएगा, ये, ये इसमें कोई शक नहीं है। तो इसे कर लें तो सारे पाप आपके प्रभु माफ करता है। अगर रिचुअलिस्टिक करें, पूरी तरह करें कि मन से, दिल से, पुण्य आत्मन पुण्य मन से पूरा दिन एक भी गलत विचार ना किए बिना, तो सारे पाप आपके माफ हो सकते हैं। तेरह तारीख की शिवरात्रि है, प्रदोष व्रत है। भगवान भोलेनाथ जो आनंद स्वरूप हैं, जो ज्ञान स्वरूप हैं, जो इस संसार का सार हैं, भवानी, उमा भवानी, माता भवानी और भोलेनाथ, जो एक ही के दो पहलू हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, उनका प्रदोष व्रत है, शिवरात्रि है। पंद्रह तारीख की अमावस्या है। अमावस्या का त्यौहार किसी का राहु खराब होता है या चंद्रमा कमजोर होता है या पितृश्राप वगैरह इस तरह की कहानी होती है, उसके लिए बहुत सारे रिचुअल अमावस्या को की जाते हैं। मंत्र सिद्धि के लिए भी इसका महत्वपूर्ण है। सोलह तारीख की वृश्चिक संक्रांति है, मतलब सूर्य जो है तुला से अपनी नीच की राशि से वृश्चिक में जाएंगे। वृश्चिक तो वो संक्रांति है, यह आध्यात्मिकता के लिए बहुत अच्छा व्रत माना गया है। इसके साथ साथ 25 तारीख की देव उत्थाना या इसको प्रबोधनी एकादशी भी कहते हैं। इस दिन भगवान विष्णु क्षीर सागर से जगने वाले हैं, उठने वाले हैं, जो कि अल्प निद्रा में गए थे। दो तरह की निद्रा है उनकी शास्त्रों में मिलती है, एक अल्प निद्रा, एक है महानिद्रा। महानिद्रा वो जब कल्प के अंत में, भगवान कृष्ण कहते हैं कल्प के अंत में ये सब मुझ में ही विलीन हो जाएगा और फिर से प्रकट होगा। जिस तरह हम अब यहाँ हैं, इससे पहले हम अव्यक्त थे, अव्यक्त हुए हैं, फिर से अव्यक्त हो जाएंगे। तो वो महानिद्रा होती है, उसमें सब कुछ प्रभु में ही विलीन हो जाएगा और वो फिर से व्यक्त होगा, फिर से सृष्टि की रचना होगी और प्रभु की माया से या प्रभु की शक्ति से, या शक्ति और प्रभु एक ही हैं, उनसे फिर से वो अपने कर्म अनुसार चीजें बनेंगी। तो ये जो एकादशी है, इसमें तुलसी विवाह का भी है। इसके एकादशी के बाद विवाह वगैरह ये सब होंगे और बहुत सारी चीज़ें होंगी, शुभ चीज़ों के लिए समय अच्छा आएगा ऐसा माना जाता है। और 30 तारीख की कार्तिक पूर्णिमा है, गुरु नानक जयंती है। पूर्णिमा का अपने आप में महत्व है और गुरु नानक जी का भी अपने आप में बहुत महत्व है। तो ये था मेरी तरफ से त्यौहार और व्रत। तो मुझे आशा है कि आपको ये जो सब पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, इससे आपको कुछ लाभ मिलेगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, प्लीज़ शेयर, ताकि दूसरे लोग भी देख पाएँ। और <clears throat> घंटी वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना लिंक दिया है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर। आपका सहयोग बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।